कि डर्चे बहुत हैं तो इसको मैं बहुत नहीं से पोच रहा था था थे लो दोस्तों आप सभी का सागत हमारे कौन नए फ्लॉग में और आज वापर समझा रहे हैं यूनिवर्सिटी और आज चाहत लग रहा है कि मौसम काफी अच्छा होने वाला है क्योंकि रात बहुत क्लियर थोड़ा सा देख रहा है तो दोस्तों अभी हम स्टेडियम के पास में लगवा पहुंच गहे हैं और यहां पर जो स्मेल है वह प्लांट्स की बहुत आ रही है क्योंकि बारिज में भीगे हुए सारे प्लांट्स आज इसलिए बाकी रोड्स वगेरा कुछा देख अब उपर अब दिख रहा है और यह पहारों से जो पानी आता है वह भी आप देख सकते हैं अब दिख रहा है पहले कल के कंपेजन में साफ है कल के कंपेजन में अगर आप कंपेर करेंगे तो खाफी साव पानी है जबकि बारिश भी होई थी और यह दूर कहीं उन पहारों वोते हुए आ रहा है और आगे चलता चला जाएगा नीचे की ओर पानी तो नीचे की ओर जाएगा लेकिन हमें अभी उपा जाना है स्टेडियम के आगे युनिवर्स्टिटी तक तो दोस्तों एक बार फिर से मैं जंगलों के बीच आ चुका हूँ और जिसे मैं डेली जो युनिवर्स्टिटी जाता हूँ इनी स्टीडियों की मदब से यहां पे स्टीडी फ्लैट लग रही है एनी फ्लैट आगे दिखाता हूँ और यही चारो तरब से पेड़ों से घिरा होगा यह जो शॉटकट है वो मेरा है पैक कैमर दिखाता हूँ कैसा लग रहा है यह देखिए यह है शॉटकट यह है वो परवतों की चड़ाई जो युनिवर्सिटी तक लेके जाएगी मेरे को इनी फूलों को देखते हूँ अब चलते हैं आगे और यह मेरे पीछे का कु है और सामने देखिए यह सहर जो बसा हुआ है काफी सुन खुबसूरत सुन्दर वादियों में और यह बादा लगा थोड़े काम हो जाता है तो अट लिस्ट माउंटें बच्छे से दिखते तीन लेयर दिख रहे हूंगी आपको ध्यां से देखें तो माउंटेंस की वादा देखे रहा है यह देखिए कितना अच्छा लग रहा होगा जो लोग यहां पर होंगी जैसी सुपह उठता हूंगे सुपह इस तरही के खुबसूरा चीज है देखने को मिलती हूंगी इनको बाकी अब तो हम भी हैं पे तो हमें भी रोज यहां पर यह सब दिखने म बागी आप इन सभी को पीशे छोड़ते हैं वापस चलते हैं यूनिवर्सिटी की और जल्दी से अब थोड़ा और उपर जाने के बाद कुछ ऐसा व्यू दिख रहा है यहां से काफी संदर लग रहा है देखने में पेड़ बगरा तो और भी अच्छे लग रहे हैं तो दोस यह रहा है स्टेडियम व्यूटिफूल सा हमारा स्टेडियम है और आगे मेरी उनिवर्सिटी है और पीछे माउंटेंज तो फाइनली दोस्तों अब मेरी उनिवर्सिटी की शुट्यों के घर पहुचने वाला हूं और मेरी सामने एक बद फिर से प्यारा सब यह दिखाता हूं कि डरते बहुत हैं आगे जो डोक्श वगए रहा है में जान दिया है बहुत जाद ही डरते हैं पता नहीं क्या है बहुत दराओने लगेंगे आपकरी उतने अफ़ने सिर्फ लगेंगे हैं नहीं कुछ ऐसा ही आले इस देख सकते हैं दोस्तों जो मांटेंस पूरे तरी कर सब बादलों में घेर चुके हैं इस टाइम पर हर तरफ कोई mountain अपको दिखेगा नीए खेत वगैर में अराम से खेती हुई है खेती तो दिख रही है लेकि mountains की खेती मतलब mountains नहीं दिख रहा है क्योंकि बादलों ने घेर रखा है हाला कि अभी दो पहर में तो बारिश नहीं हुई, कड़ात में हुई थी, सुबह भी हुई थी, अभी तक नहीं हुई, क्या पता, हो जाए शाम तक, यह देखे, काफी अच लगते हैं प्रांट्स, रास्तों के बीच में जब होते हैं तो, तो इसको मैं पहली से खोज रहाता आज पर मिल गया है, यह वही है, जो यहां पर बैठा रहता है, आम तो खर पे, हलो, लेकि शायद इसको मेरे में को इंट्रेस्ट नहीं है, बिल्कुल नहीं देखता है, तरफ ही है, भाग जाता है, जब भी जाता हूं तो, और जो बादल वगेरा हैं, वो हर तरफ चाय हु शाम हमारा कुछ ऐसा, तो फाइनली दोस्तो आज व्लोग को तो ज़ल्दी एंट करूंगा, क्योंकि मुझे बहुत आदा कामिल आई यहां से किसे, तो मुझे वो पैले करना है, तो मिलते हैं अब एट कल एक नए व्लोग में, तब तक चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक रुपने सब्सक्राइब तो किसा चेर जो परिया